हेलो दोस्तों नमस्कार दोस्तों आपकी यूटूब चैनल जॉब इंडिया में सौगत करता हूँ प्यारे दोस्तों अभी आपने हमारी यूटूब चैनल जॉब इंडिया को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों अभी अभी केज जैमू लखनव की तरफ से नई अपडेट आ चुकी है जैसा कि दोस्तों मैंने आपको वीडियो के माध्यम से बताया था कि 7 दिसंबर को जो है आप लोगों का रजल आने वाला है जैसा कि मुझे इन्फार्मेशन मिला था लेकिन दोस्तों 7 दिसंबर को जो है यहां पे आएं आप में बारा बजे के आसपास आप लोगों का आएंसर की के जैमू ने यहां पे जारिक कर दिया बलकि मैंने के जैमू लखनव 1291 पर एक वीडियो बनाया था 7 दिसंबर को सुबह में मैंने बताया था कि आज आप लोगों का दोस्तों रेजल आने वाला है और बाई चांस यहां पे रेजल नहीं आया लेकिन आएंसर की आया क्योंकि मैंने बताया था कि अगर आएंसर की नहीं आता है तो फिर यहां दोस्तों जो यहां पे कैंडिडेट है उनके साथ बहुत बड़ा धोका होगा और यहां पे मैंने बहुत सारे जिक्र किया था आएंसर की ना आने वाला था लेकिन दोस्तों वीडियो के बनाते वक्त यहां पे बहुत सारे जो कैंडिडेट नहीं आपे सपोर्ट किया और आएंसर की दोस्तों आ चुका है तो जी हाँ केजेमू नर्स भरती 2023 दोस्तों केजेमू लखनव की तरब से 1291 पदोग पर नर्सिंग ओफीसर की पर्मारेन भरती निकाली गई है इसका एकजाम दोस्तों 26 नुवंबर संडे को जो है कौफी अच्छे तरीके से हो चुका है इसमें अभी अभी नई अपडेट निकल के आ रही है मैं सुभ़ सुभ़ आज आपको अपडेट दे रहा हूँ रात में दोस्तों आज रात में 12 बजे के आसपास आप लोगों का आएंसर की जो है जारी कर दिया गया है आप लोग यहाँ पर देख सकती हो 7 दिसंबर 2023 की डेट मेंसन है और यहाँ पर देखिए आएंसर की डाउनलोडड़ फॉर नर्सिंग ओफिसर रिटन एकजामनेशन 2023 यानि कि nursing officer का दोस्तों answer की जो है आ चुका है आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आपके जो है paper code दिया गया है और paper code के सामने आप लोग PDF यहाँ पे open करके आप लोगों को जो MR seat का जो carbon copy मिला है उसके थुरू आप लोगों को जो answer seat मिला है match करा के आप लोग जो है अपने marks यह बनाने वाली है अब देखिए answer की आ चुका है तो answer की आने के बाद जो है cut off की वीडियो यहाँ पे आने वाली है जो कि बिल्कुल जबर्दस cut off की वीडियो आएगी क्योंकि answer की चेक करने के बाद आपको जो final marks है आपकी 100% के लिए हो जाएंगी तो बिल्कुल official answer की आ चुक करना है केजमू जैसे आप लोग सर्च करोगे तो यहाँ पर देखिए किंग जार्जे medical university केजमू नीचे केरियर का पेज है इस पेज पर ही आप लोगों को किलिक करना है केरियर वाले दोस्तों पेज पर जैसे आप लोग किलिक करोगे तो केजमू केरियर का 200 पेज यहाँ दो सेकिंड के अंदर ओपन हो जाएगा आप लोग चेकाउट कर पा रहे होंगे उपर यहाँ पर देखिए केजमू का लोगो लगा हुआ है किंग जार्जे medical university चौक लखनव उत्तर परदेश इंडिया केजमू लखनव का दोस्तों official website है और इस official website का link नीचे discussion box में दिया ग है तो पलपल की अपडेट के लिए हमारी यूटूब चैनल जो अब इंडिया को सब्सक्राइब जरूर कर दें यहाँ पर देखिए साथ दिसंबर 2023 की डेट मेंशन है आइंसर कीच डाउनलोड फॉर nursing officers written examination 2023 अप्लाइड नौ का यहाँ पर option है इस पे आप लोग क्लिक करोग होती है कि यहाँ पर option कर रहा है कि लेक है टू ाइंसर कीच तो दोस्तों यहाँ पर देख सकतेंक हैं ८्यंहाँ जरूर के देख लेक्ट अब कर आ सकते हो जब आप लोग इस पेज पर आओगे तो यहाँ अप लोग देखिए सबसे पहले देख लेना कि ओफीश्ल वेबस साइट ओपन हुआ है या नहीं हुआ है किंग जार्जे मेडिकल इन्वर्सटी उत्तर पर्दिश लकनौ 226 003 इंडिया नर्सिंग ओफिसर रिटन एक्जामनेशन 2023 आयंसर कीज और यहां पे नंबर वन आपका सीरेल लंबर दिया गया है पेपर कोड दिया गया है और विव का तो दोस्तो ओयमार सीट ओयमार सीट बोलेंगे या फिर ओयमार सीट या आपकी जो है आयंसर सीट कार्बन कॉपी आपको मिली होगी कार्बन कॉपी आपको मिली होगी जिसमें आपने जो है इस तरीके से आपकी जो है एक कार्बन कॉपी मिला होगा तो जो आपको कार्बन क उसमें दोस्तो इस तरीके से आपको मिला होगा तो वहां पर जो है आपका पेपर कोड़ सो होगा तो अगर आपका पेपर कोड़ सो कर रहा है तो यह जो नंबर 1 है किलिक है इस पे किलिक करके आप लोग अपना आइंसर की देख पाएंगे लेकिन अगर आपका पेपर कोड में है यस 4 करके सो कर रहा है P1, Q2, R3, S4 ऐसे मिलेगा आपको अगर S4 है S4 P1Q है तो आप लोगों को नंबर 4 जो option है इसके आगे जो click here का option है इस पे click करके आप लोग जो है अपना answer की देख पाएंगे तो इस तरीके से आप लोग जो है paper code के थुरू आप लोग अपना answer की यहाँ पे देख पाएंगे तो हम लोग number 1 देखती है जो P1 का है click here का option है इस पे click करते हैं जब click करेंगे 2 second के अंदर आपका PDF डाउनलोड हो जाएगा यह आप लोगों का बिल्कुल official answer की है आप लोग देख पारे होंगे यहाँ पे देखिए nursing officer written examination 2023 paper code P1 Q4S का है question number यहाँ पे दिया गया है इसके आगे आपका answer दिया गया है question number फिर आगे answer दिया गया जैसे आपका question number 1 है और आपकी answer seat में question number 1 के आगे आपने C पर जो है click किया है C पर जो आपने black किया है और यहाँ पे भी देखिए C जो है आपका answer है तो यह आपका answer सही हो जाता है फिर अगर आपने question number 2 का जो है question number 2 का अगर आपने C पर जो है क्या किया है बलर किया है तो फिर आपका यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर भी आपका सी answer सही है तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर check out कर लीजिएगा और check out करके आप लोग count करिए आपके कितने questions सही हुए है और फिर category के साथ जो है अपने marks मुझे share कर दो cut off की video बनाने वाली है cut off की video जो team बनाने वाली है बागी देखी यहाँ पर कुछ important जानकारी मैं आपको देदो total 100 questions है जिसमें से note बोला जा रहा है कि जो यक्स करके सो कर रहा है इस answer seat में इसमें deleted questions है यानि कि 3 questions को जो है केजमू नों यहाँ पर delete कर दिया है अब 3 questions जो delete किया गया है केजमू के धुरू क्या उसके marks मिलेंगे या उसके marks किसी को नहीं मिलेंगे या उसके marks bonus के तोर पर सभी को मिलेंगे अभी इसकी कोई भी जानकारी केजमू ने नहीं दी है तो अभी इसको आप लोग count मत करना और bracket में आपको बता रहा है कि जो deleted question है उसके हमने marks count नहीं किये है तो यह आप लोग दे कि तीन questions को जो है delete किया है केजमू ने यहाँ पर मैं आपको बता दू question number 51 question number 51 है यह दोस्तो question को जो है delete कर दिया गया है इसका कोई भी यहाँ इन्होंने option नहीं दिया है अगर आपने इस question को किया है तो इसका कोई जो है जरूरत नहीं पड़ेगा इसको आप लोगों को छोड़ दीजिए चाहे आपने किया हो या नहीं किया हो इससे मतलब नहीं है question number 51 जो paper code है P1 Q4S इसका question number 51 है इसको जो है इन्होंने delete कर दिया है और फिर जैसे आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पर देखोगे question number 29 है इसको भी delete किया गया है फिर यहाँ पर आओगे तो एक और questions है question number 63 question number 63 इसको भी delete किया गया है यानि कि 3 question को दोस्तों के जमू ने delete यहाँ पर कर दिया है याद रखियेगा इसके बाद आप लोग इस तरीके से जो है सभी का देख लेना paper code number 2 Q2 का देख लो R3 का देख लो याद 4 का देख लो और याद 4 का अगर आप लोग देखोगे तो मैं आपको देखिये याद 4 का भी दिखा देता हूँ एक सेकेंड इसमें कौन-कौन से question को delete किया गया है तो question number 3 को यहाँ पर delete कर दिया गया है इसके बाद अगर हम बात करेंगे तो फिर question number 26 को यहाँ पर delete कर दिया है और फिर question number 34 को यहाँ पर delete कर दिया है यानि कि 3 नहीं question को जो है KJMU ने यहाँ पर delete किया है यह याद रखिएगा थेंक दोस्तो कैसा लगा वीडियो जरू बताईएगा जल्दी से आइंसर की चेक करके आप लोग अपने मार्क से कमेंट बॉक्स में सेयर कर दो मिलते हैं नश वीडियो में धन्यवाद